सो now Brightcom group अब देखिए यहाँ पर थोड़ी सी राहत भरी खबर आ रही है और यहाँ पर आपका न्यू नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है कंपनी की तरफ से। और आज हमने देखा कि कैसे ईडी की रेड पड़ी है कंपनी के ऑफिस पर, एक्स ऑडिटर पर और यहाँ पर सुरेश कुमार रेड्डी के घर पर। तो अभी यहाँ पर आपके सामने ये तो होना ही था क्योंकि 190 करोड़ की फिगर अभी तक पता नहीं चली है कि किधर है, इसकी कोई जानकारी अभी वैलिड रीजन दिया नहीं गया है। तो अभी यहाँ पर आपका डेट आ चुका है meeting का, जो कि संडे के दिन है और संडे यानी कि 27 अगस्त के दिन, आज 24 अगस्त है, 25, 26, 27, 27 अगस्त को आपको यहाँ पर बोर्ड meeting देखने को मिलेगी और ये कोई आसान नहीं होगा। मतलब meeting अगर आप देखें तो ये कोई छोटी मोटी meeting नहीं होगी और ये यहाँ पर मजाक वाली meeting नहीं है, ये काफ़ी सीरियस कंडीशन चल रही है इस वक्त अगर आप देखें इस मैटर की। और अब तक का मतलब सबसे रिकॉर्ड स्तर पर अगर कोई टेंशन यहाँ पर राइज हुई है तो यही है, क्योंकि 190 करोड़ की फिगर गायब है और इसके ऊपर जवाबदेही तो बनती है। अगर नहीं देंगे तो आपका तो बुरा हो गई, ऊपर से आप ले डूबेंगे उन लोगों को जिनने आपके ऊपर निवेश कर रखा है। तो वो यहाँ पर आपको जवाब देना ही होगा, जो कि अभी मैं थोड़ी देर पहले मैंने आपसे बात करी थी, पूरा मैटर आपको समझाया था कि ये जो नया इंटरिम ऑर्डर है बात कहाँ फंस रही है। तो ये यहाँ पर बहुत बढ़िया बात है कि इस मामले पर यहाँ पर एक बातचीत हुई है और एटलीस्ट ये मामला पकड़ में आया, क्योंकि मुझे जहाँ तक याद है जब आपने कहा था शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात, तो हम जब शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर बात करते तो मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि कैसे फॉरेन में foreign as a foreign promoter, promoter के अंदर फॉरेन और इंडियन डोमेस्टिक ये प्रमोटर आते हैं दो तरह के, और यहाँ पर एस के आर की स्टेक जो है वो काफ़ी ज़्यादा थी एज अ फॉरेन प्रमोटर, जो कि उन्होंने बेचकर तुरंत ही वो एल एल पी कंपनियों को बाय कर लिया था। वो हम सब जानते हैं, पुराने यहाँ पर जो भी लोग जुड़े हुए हैं वो जानते हैं, और ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन था और वो तो मतलब समझ ही भी नहीं आता। हम लोग तो बस यही कह जा रहे थे कि यहाँ से उठाकर यहाँ पर खरीद लिया, चलो ठीक है, वो स्टेक यहाँ से खरीद कर यहाँ खरीद ली, एक ही बात है। तो वो यहाँ पर उतनी बात तो हमने खत्म कर दी, लेकिन क्वेश्चन मार्क हमेशा उसके ऊपर रहा है और उसके ऊपर जवाब कहाँ से लेकर आएंगे, कहाँ हम लोग उधर की तरफ देखेंगे कि इन्होंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि जवाब देने वाली तो कंपनी, और कंपनी के पास तो सवाल ही नहीं पहुंच रहा, और अगर सवाल पहुंचता भी है किसी जरिए से तो उसके ऊपर कभी जवाब आया नहीं। तो वो अब मामला पकड़ में आ गया, एटलीस्ट ये पता चलेगा कि ये ऐसा क्यों किया गया, आपकी एलएलपी में स्टेक कैसे बढ़ाएगी, इन एलएलपीओ से आपने क्या किया है। सिंपल है, आपने उधर स्टेक बेचकर इधर एलएलपी क्यों बाय करी है, इधर स्टेक बढ़ाने का मतलब क्या है, तो वो यहाँ पर मैटर निकल के आया और वो 190 करोड़ फिगर वो उसी में अटका हुआ है। तो meeting है और इसमें यहाँ पर जो है सारी चीज़ें निकल कर आ सकती हैं। रिसेंट डेवलपमेंट है और यहाँ पर ऐसे डेवलपमेंट आपको बहुत सारे दिखाई देंगे जब तक ये कार्रवाई चल रही है।
आपके पास रेगुलर कुछ ना कुछ ऐसी न्यूज़ आती रहेगी कंपनी की तरफ से या फिर सेबी की तरफ से। तो यहाँ पर माहौल जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा गर्मा गर्मी वाला है और अगर देखें तो उसके बीच में निवेशक जो है वो फंसा हुआ है। और ये संडे की meeting में अगर कुछ बेस्ट निकल कर आता है जो कि काफ़ी हेल्पफुल होगा तो फिर बहुत कुछ बदल सकता है। क्योंकि एक चीज़ गौर करने वाली बात है, आप ये देखिए कि कहाँ पर आपको इन चीज़ों में आपको ये पता चलेगा कि वारंट इशू हुए 850 करोड़ के और उसमें से 190 करोड़ नहीं आए हैं। क्या ये 190 करोड़ इसमें झलक रहे हैं? नहीं झलक रहे हैं। और हम क्या देख रहे हैं? हम ये देख रहे हैं। और कोई भी हो ए टू जेड वो यही देखेगा, क्योंकि हमें क्या पता कि वारंट इशू आपने करे, पैसा आपके पास आया, उसका हमें पता चल गया कि वारंट जारी कर दिए गए हैं, शेयर्स को कन्वर्ट कर दिया गया, बस इतनी हमें न्यूज़ मिली। पैसा आया कि नहीं आया इसके ऊपर तो कोई न्यूज़ आई नहीं कभी, और कैसे हम पता करेंगे? तो ये एक सिंपल सी बात है, यहाँ पर ये बात समझ में आती है। तो यहाँ पर अगर कुछ हुआ है तो कंपनी यहाँ पर अपने आप को आगे करे कि हाँ भैया अभी तक पैसा नहीं आया है, या अगर इन्होंने एलएलपी के अंदर जो खरीदारी करी है, सारी की सारी जो, जो चार एलएलपी हैं जो इन्होंने एक्वायर कर ली, क्या वो पैसा नहीं दे पाए हैं इसीलिए आपने एक्वायर करी है उनको, क्या उनसे वापस आपने स्टेक ली है? तो वही यहाँ पर ना आपको जवाब देना पड़ेगा और वही एक हेल्पफुल है। अदरवाइज आप देखें कि 850 करोड़ में 190 करोड़ का मिसमैच है, लेकिन एटलीस्ट यहाँ पर यह बात तो समझ में आ रही कि 190 करोड़ के बाद जो पैसा है, जो बचा हुआ पैसा है, जो रेस्ट मनी है, वो एटलीस्ट यहाँ पर कंपनी के हाथ में मिला है। अदरवाइज अगर ये 850 करोड़ का मामला चला जाता तो ये और भी ज्यादा हो सकता था। 190 करोड़ का मामला है, ये जल्द से जल्द कंपनी अपनी तरफ से बताए कि यहाँ पर क्या हुआ है उस 190 करोड़ का, तो वो रफा दफा हो, सारी चीज़ें अगर ये मंजूर कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। अदरवाइज प्रॉब्लम ये खुद ही क्रिएट कर लेंगे और उसमें सिर्फ और सिर्फ निवेशक का ही दिक्कत बढ़ेगा, क्योंकि आप सेलिंग देख रहे हैं कि 12-12 करोड़ 13-13 करोड़ शेयर्स लग रहे हैं सेलिंग के लिए, तो ये बहुत बड़ी बात है। अदरवाइज ये 850, ये 190 करोड़ कहाँ झलक रहे हैं, ईपीएस कहाँ झलक रहे हैं पी रेशो में? सिंपल है, एक निवेशक है, आप हैं, आपने थोड़ा सर्च किया कि कौन सा शेयर खरीदना चाहिए, आपने कंपैरिजन कर लिया, कंपैरिजन के बेसिस पर आपने देखा कि एक स्टॉक निकल के आया जो कि काफ़ी सस्ता है, राइट, उसके पी रेशियो के व्यापार पी रेशियो के आपने कंपैरिजन कर लिया, एक आपको मिल गया, आपने बिजनेस देखा, बहुत बढ़िया बिजनेस मॉडल, आपने देखा रेवेन्यू, आपने देखा यहाँ पर प्रॉफिट, सब बेहतरीन, आपने देखा रिजर्व अच्छी है, तो जब रिजर्व ही इतनी अच्छी हमारे सामने दिख रही है तो फिर कौन से अंदर आप घुस के देखेंगे कि वो रिजर्व में क्या कमी है या इनके में क्या कमी है या इस चीज़ में क्या कमी है, या प्रॉफिट एंड लॉस सही है या नहीं, ये कैसे पता चलेगा एक आम निवेशक को या किसी को या मुझे या आपको? जो सामने दिख रहा है वही यहाँ पर बोला है, तो वो तो होना ही था। एटलीस्ट चीज़ें सामने निकल के आई और जल्द से जल्द निकल के आई, क्योंकि ये मैटर ना बहुत तेजी से यहाँ पर ग्रो कर रहा है और यहाँ पर जो सेबी की तरफ से जो जांच चल रही है वो काफ़ी तेज है। तो ये एक अच्छी बात है कि तेज होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज ये मामला अगर आप ऐसे टाल देंगे तीन चार पाँच महीने के लिए तो वो कोई मतलब नहीं है, उसमें कोई मतलब नहीं। तो कंपनी क्या कहती है ये इंपॉर्टेंट है। 27 अगस्त बहुत इंपॉर्टेंट डे है, देखते हैं इनकी meeting से क्या निकल के आता है। कुछ हेल्पफुल आए तभी एटलीस्ट बात बनेगी, अदरवाइज मजाक मजाक में अगर ये meeting कर देंगे तो वो बहुत बड़ी दिक्कत पैदा कर सकती है। वो मतलब आप ये समझिए ये meeting जो है ना ये बेस ला सकती है, ये एटलीस्ट ये इनका साबित करने का दिन है कि अगर आप ठीक हैं, इंटरिम ऑर्डर है, सिंपल है, इंटरिम ऑर्डर है, लेकिन अगर ये अपने आप को साबित कर सकते हैं वो भी सही तरीके से प्रूफ देकर, तो फिर अच्छी बात है। अदरवाइज उस meeting का कोई आधार नहीं है, पैनिक और क्रिएट हो सकता है। सिंपल है, क्योंकि कंपनी का जवाब फिर से नहीं आएगा तो लोग यही सोचेंगे कि कंपनी फिर से जवाब नहीं दे रही है। और स्टॉक की प्राइसेस यहाँ पर रुकती हुई नजर आएंगी क्या? आ, शायद, शायद नहीं, शायद नहीं। ये नोटिफिकेशन का इतना बड़ा असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर आप देखें यहाँ पर सेलिंग बहुत है और जो यहाँ पर नौ रुपये दस रुपये पर बाई करके बैठे हैं वो एक टाइम तो निकलने की कोशिश करेंगे कि एक बार तो इस मैटर से दूर करने की कोशिश करेंगे, मतलब एक, एक ना अपना दूरियां करने की कोशिश करेंगे। तो वो जब भी अगर यहाँ पर बाइंग भी आती है तो वो बेच के निकलने की कोशिश करेंगे। ये आप बहुत अच्छे से समझते हैं क्योंकि पैनिक है और पैनिक में जिनका बन रहा है वो निकलेगा। अगर उसे निकलना होगा, उसने सोच लिया है निकलने के लिए तो वो निकलेगा, तो पैनिक रहेगा। लेकिन हो सकता है कि 27 अगस्त को अगर ये सब कुछ सही बयां कर देते हैं तो फिर उसका कहीं ना कहीं एक सपोर्ट मिलेगा और पॉसिबल है कि यहाँ पर जो है मामला सुधरता हुआ नजर आए। अदरवाइज चार्ट देखिए बनने और बिगड़ने में टाइम नहीं लगता, चार्ट बनने और बिगड़ने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, सिंपल है। जब न्यूज़ बेस्ड कुछ एक्शन होता है तो बहुत बुरा होता है, इसमें आपके टेक्निकल सपोर्ट ये सब उड़ जाते हैं, कोई मायने नहीं रखता जब पैनिक बनता है, कोई मायने नहीं रखता है जब ये बाइंग आती है किसी स्टॉक के अंदर। तो ये है, तो 27 अगस्त को नज़र रखिए, देखते हैं ये क्या बोलते हैं इस meeting में। अब तक की meeting तो एक आप ये समझ सकते हैं कि कोई आधार ही नहीं है, मतलब अब तक की meeting में बहुत कुछ निकल के नहीं आया, ये तो है। लेकिन ये meeting इंपॉर्टेंट है, क्या ये बोलते हैं अब ये तो पता नहीं क्या बोलेंगे, लेकिन क्या ये बोलते हैं किस बारे में ये बताएंगे, तो ये इंपॉर्टेंट है। देखते हैं, ज़्यादा दूर का टाइम नहीं है, कल का दिन बीच में, कल परसों का नरसों यहाँ पर जो है आपकी meeting है। सो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।